गुड मॉर्निंग सभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को एक जुलाई से दिए जाने वाले डीए और डीआर के संबंध में जानने के लिए आप सभी बहुत ही उत्सुक होंगे। 26 जून को बैठक हुई गवर्नमेंट और कर्मचारी यूनियंस के बीच में, तो उस बैठक का क्या नतीजा रहा, उस बैठक का, का क्या परिणाम रहा, ये आप जानने के लिए बेचैन होंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि 26 जून की बैठक में क्या फैसले लिए गए। जानकारी अच्छी लगे तो अपने साथियों को भी शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये अपडेट है 26 जून 11:38 पीएम की। कैबिनेट सचिव के साथ वार्ता में फ्रीज महंगाई भत्ता की तीन किश्तों को जारी करने पर निर्णय नहीं होने से कर्मचारियों ने नाराज़गी जताई। जो डीए डीआर की बकाया किश्तें हैं उसका जो एरियर है उस पर अभी कोई फैसला नहीं हो पाया है। कैबिनेट सचिव का इस बिंदु पर सकारात्मक रुख रहा, लेकिन कर्मचारी इससे संतुष्ट नहीं हैं। उन्होंने सरकार की मंशा पर भी सवाल उठाए। मान्यता प्राप्त कर्मचारी यूनियंस की शनिवार को कैबिनेट सचिव के साथ वार्ता हुई। कोरोना महामारी के बीच आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रही सरकार ने जनवरी 2020 से डीए डीआर फ्रीज कर दिया है। इस तरह से अब अफसरों और कर्मचारियों को डीए में तीन बार बढ़ोतरी का लाभ नहीं मिल रहा है। बैठक में इसके साथ कर्मचारियों से जुड़े अन्य बिंदुओं पर चर्चा हुई, लेकिन जो फ्रीज डीए डीआर है इसका जो एरियर है इस पर कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो पाया। कर्मचारियों ने डीए डीआर रिलीज करने के साथ एरियर के भुगतान पर भी विस्तार से चर्चा की। बैठक में मौजूद कर्मचारी नेता आर एन पराशर ने बताया कि कैबिनेट सचिव ने एरियर के भुगतान पर स्पष्ट तौर पर कुछ नहीं कहा, लेकिन जुलाई से डीए और डीआर दिए जाने पर उनका सकारात्मक रुख रहा। यानी जुलाई से 28% के रेट से आपको डीए और डीआर ये तो मिल जाएगा, लेकिन एरियर के बारे में अभी कोई फाइनल डिसीजन नहीं है। हालांकि इस पर अंतिम निर्णय कैबिनेट का होगा। अफसरों ने आश्वासन दिया कि प्रधानमंत्री और कैबिनेट के सामने कर्मचारियों की इस मांग को रखा जाएगा। वहीं confederation of central government employees and workers के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष चंद्र पांडे ने डीएडीआर पर फैसला नहीं होने पर नाराजगी जताई।
उनका कहना है कि सरकार की मंशा पर पहले से ही सवाल उठते रहे हैं। बैठक में किसी नतीजे पर नहीं पहुंचना उसी का प्रमाण है। उन्होंने DA डीआर का भुगतान नहीं होने पर आंदोलन की बात की। तो इसका मतलब यह है कि अभी जो एरियर है, बकाया एरियर का जो पेमेंट है, उस पर अभी कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो पाया है। जहां तक DA डीआर जुलाई से दिए जाने की बात है, 28% डीए, उस पर गवर्नमेंट भी एग्री है और उस वो आपको कैबिनेट की बैठक के बाद फाइनल डिसीजन हो जाएगा और वो आपको पेमेंट जुलाई से होना शुरू हो जाएगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.